Hello viewers, welcome back to my channel Dilli Ke Lazeez Khane. दोस्तों, आज हम आपके लिए पनीर पकौड़े की recipe लेकर आए हैं और इसकी recipe हम आपको बहुत इजी देंगे। तो ये recipe हम आपके साथ शेयर करते हैं, तो चलें इसे बनाना शुरू करते हैं। ये हमने 200 ग्राम पनीर लिया है और इसके हमने मोटे-मोटे पीसेस कर लिए हैं क्यूब की शेप में। और ये एक कप हमने बेसन लिया है, इसे छान लिया है। और ये कुछ मसाले हैं, आधा छोटा चम्मच हमने नमक लिया है, आधा छोटा चम्मच हमने ज़ीरा लिया है और एक चौथाई चम्मच हमने हल्दी पाउडर लिया है और एक चम्मच हमने ये लाल मिर्च पाउडर ली है और एक चौथाई चम्मच हमने बेकिंग सोडा लिया है और एक चम्मच हमने चाट मसाला लिया है। आप कोई भी चाट मसाला ले सकते हैं। तो बाउल के अंदर हम जो हमने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है वन टीस्पून, इसके अंदर से हम थोड़ा सी बाउल के अंदर निकाल लेंगे और चाट मसाला भी मिलाएंगे इसके अंदर। तो थोड़ा सा हम इसके अंदर से चाट मसाला मिला लेंगे, जो हमने वन टीस्पून चाट मसाला लिया है, और नमक डाल देंगे इसके अंदर से थोड़ा सा। तो थोड़ा सा डालना है बिल्कुल नमक, क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है। और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप सोचेंगे कि ये हम मसाला क्यों बना रहे हैं, तो हम आपको दिखाते हैं कि हमने मसाला क्यों बनाया है। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम पनीर लेंगे, जिसके हमने क्यूब्स की शेप में हमने पनीर को काटा है। उसके ऊपर हम ये मसाला लगाएंगे, जिससे पकोड़े हमारे अंदर से फीके नहीं बनेंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे पकोड़े, क्योंकि पनीर थोड़ा फीका रह जाता है अंदर से, तो इसलिए हम ये मसाला लगाएंगे अच्छे से, और जिससे आपके पकोड़े अंदर से भी टेस्टी लगेंगे आपको। तो चलें दोस्तों, पकौड़ों का बैटर तैयार कर लेते हैं। ये हमने एक कप बेसन लिया है बाउल के अंदर और इसे हमने छान लिया है बेसन को। और अब हम इसके अंदर नमक डाल देंगे, ज़ीरा डालेंगे, ज़ीरा आधा छोटा चम्मच, नमक आप जायके के मुताबिक डाल दें। नमक हमने मसाले में भी मिलाया था जो पनीर पर लगाया है, तो आप थोड़ा संभल कर डालें नमक। और अब हम इसके अंदर ये चाट मसाला डाल देंगे आधा छोटा चम्मच। आधा छोटा चम्मच हम इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसके अंदर हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसके अंदर बेकिंग सोडा डालेंगे। ये ऑप्शनल है, इसको डालने से पकोड़े थोड़े फूले हुए बनेंगे, अच्छे बनेंगे पकोड़े। और मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे बेसन के अंदर। और अब हम पानी लेंगे, पानी थोड़ा थोड़ा कर कर डालेंगे, तो एक साथ हम पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा कर कर आप इसके अंदर पानी डालें और इसका बैटर बनाएं बहुत ही ज़्यादा अच्छा पकौड़ों का। तो इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके अंदर एक भी लम्स नहीं रहना चाहिए। अच्छे से हमें इसको विस्कर से विस्क कर लेंगे। आप चाहें तो चम्मच से भी कर सकते हैं इसको।
थोड़ा पानी और डालेंगे। अभी ये थोड़ा गाढ़ा है, ठीक है। इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा गाढ़ी और बहुत ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए पकौड़ों की। अगर बहुत ज़्यादा आप बेसन को गाढ़ा करेंगे, थिक करेंगे तो पकोड़े टाइट बनेंगे, बेसन बहुत ज़्यादा मोटा चढ़ेगा इसके ऊपर। तो हमें बहुत अच्छा इसका बैटर रेडी करना है। तो ये देखें, ये बैटर तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, आप देख सकते हैं। तो बैटर हमारा तैयार है और हम इसे ढककर थोड़ा साइड कर देंगे जब तक हम तेल गरम कर लेते हैं। बैटर भी अच्छे से सेट हो जाएगा, बेसन अच्छे से फूल जाएगा। तो हमने तेल गरम करने रख दिया है। तो हम तेल को अच्छे से गरम करेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। और बैटर भी हमारा रेडी हो गए हैं अच्छे से। अब हम इसके अंदर ये सारे पनीर के पीसेस डाल देंगे। पनीर के पकोड़े बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाते हैं। आप इसे कभी भी बना सकते हैं पनीर के पकौड़ों को। और सारा बेसन हम इसके ऊपर अच्छे से लगाएंगे। दोनों साइड से बेसन को अच्छे से लगाएंगे, अच्छे से डिप करेंगे बेसन को इसके अंदर। तो चलिए अब हम फ्राई कर लेते हैं पनीर के पकौड़ों को। और फ्लेम हमने मीडियम कर दिया है। तो मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। इसे हम डीप फ्राई करेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जिसमें आप पसंद करते हो फ्राई करना। ये हमने रिफाइंड ऑयल लिया है। तो ये हम बहुत ही आराम से इसके अंदर डालेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम पनीर के पकोड़े फ्राई करेंगे। पनीर के पकोड़े फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। जिस तरह हमें आलू को फ्राई करने में टाइम लगता है थोड़ा आलू पकोड़े बनाने में, तो पनीर के पकोड़े बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनते हैं। दोस्तों, हम आपको एक बात और बताना चाहते हैं कि हमने इसके अंदर ज़ीरा डाला है। कुछ लोग इसके अंदर अजवाइन पसंद करते हैं डालना, तो आप ज़ीरे को स्किप कर कर इसके अंदर अजवाइन डाल दें। हमें ज़ीरा पसंद है तो हमने ज़ीरा डाला है इसके अंदर, आप चाहें तो अजवाइन भी डाल सकते हैं। तो ये देखें, ये हम सारे पकोड़े इसके अंदर डालेंगे बहुत ही आराम से। और पकौड़ों को हमें डीप फ्राई करना है, दोनों साइड से अच्छे से हम पकौड़ों को फ्राई करेंगे। और इसके ऊपर इस तरह से ऑयल डालेंगे जिससे ये कच्चे नहीं रहें। और इसे हम पलट लेंगे, दूसरी साइड से भी अच्छे से हम फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं कि पकोड़े फूल गए हैं, पनीर के जो पकोड़े हैं वो फूल गए हैं और बहुत ही मज़ेदार ये पकोड़े बनकर तैयार होंगे। दोस्तों, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजी ये रेसिपी है पनीर के पकोड़े की और अंदर से भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार निकलेंगे ये पकोड़े। तो ये हम मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
तो ये देखें, इसका कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो गया है। तो देखिए दोस्तों, हमारे पकोड़े अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कि दोनों साइड से बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ये फ्राई हुए हैं। तो हम अब इसे टिश्यू पेपर पर, नैपकिन पर इसे निकालेंगे, जिससे इसका एक्स्ट्रा ऑयल इसके ऊपर आ जाए। तो ये देखें, गर्मा गर्म ये पकोड़े तैयार हैं आपके लिए। तो आप इसे शाम की चाय के साथ स्नैक्स के तौर पर ज़रूर सर्व करें। कभी भी आप इसे बना सकते हैं घर में, कोई गेस्ट आए उनके आगे सर्व कीजिए। बहुत ही ज़्यादा जल्दी बनकर ये तैयार हो जाते हैं पनीर के पकोड़े। ये देखिए, ये हमने सारे पकोड़े ऑयल में से निकाल लिए हैं। आप देख सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा अच्छे बने हैं पकोड़े और ये सर्व करने के लिए तैयार हैं पनीर के पकोड़े। आप इसे सॉस के साथ सर्व करें, हरा धनिया की चटनी के साथ सर्व करें। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस ये पनीर के पकोड़े रेडी हुए हैं आपके लिए। तो आप हमारी इस रेसिपी के साथ जाकर ये पनीर के पकोड़े ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और मज़ेदार बने हैं। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स करते रहिएगा हमें और अपनी फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें हमारी रेसिपीज़ को। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you for watching.